हेलो व्यूअर्स, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही चर्चित कविता In_India, जो कि Nissim Ezekiel के द्वारा लिखी गई है। ये अपने आप में unique work, unique piece of work है और इसीलिए ये ज़रूरी है आप इसे डीपली समझें। और मैं प्रयास करूँगा पढ़ूँ कम समझाऊँ ज़्यादा, तो आप भी समझने का प्रयास करना। तो सबसे पहले आइए ऑथर के इंट्रोडक्शन से शुरू करते हैं। मैं Nissim Ezekiel के बारे में बता दूं आपको। Nissim Ezekiel is one of the most notable और रिमार्केबल पोएट्स और writers of Indian English literature. भारतीय अंग्रेजी साहित्य की बात करें तो उनमें कुछ गिने चुने कवियों में Nissim Ezekiel की गिनती होती है। आपने इसकी ढेर सारी कविताएं पढ़ी होंगी। His writings gave Indian English literature a new direction. उनके राइटिंग्स के वजह से, उनके पोएम्स के वजह से इंडियन English literature को एक नई पहचान मिली, एक नई दिशा मिली। He also extended its range and scope, और लोगों को भी प्रेरणा मिली इनकी राइटिंग्स से कि हम भी कुछ लिखें। He was born on sixteenth of December in 1924. 16 दिसंबर 1924 में इनका जन्म हुआ मुंबई में और मृत्यु हो गई 9 जनवरी 2004 में। He also got Padmashri and Sahitya Akademi. उनको पद्मश्री भी मिला और साहित्य अकादमी भी मिला। साहित्य अकादमी मिला था उन्नीस सौ तिरासी में, 1983 में, और पद्मश्री मिला था 1988 में। तो ये उनके लिए उनका लाइफ का बहुत बड़ा अचीवमेंट कह सकते हैं। पद्मश्री साहित्य के क्षेत्र में बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है और साहित्य अकादमी भी, ये सबको नहीं मिलता। In India is an outstanding poem, ये बहुत ही बेहतरीन कविता है। It shows the ugliness of modern life. इसमें मॉडर्न लाइफ में जो कह सकते हैं कमी जो है, कह सकते हैं उसकी जो बुराइयां हैं, उसको गिनाने का काम किया है इस कविता में उन्होंने। The poem is very much realistic which makes it even more special. अब कविता काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक है। रियलिस्टिक मतलब ये वास्तविकतावादी कविता है, ये आपको वास्तविकता से रूबरू करवाती है, जो रियलिटी है हमारे समाज की, जो हमारे सिटीज़ की, शहरों की, खास करके जो वहाँ का लाइफ कैसा होता है, वो का कितना ज़्यादा क्रूएल होता है, कितना ब्रूटलिटी होता है वहाँ के लोगों में, कितनी क्रूरता होती है, तो ये सब चीज़ें इसमें बताई गई हैं। और जहाँ वहाँ पर जो भी चीज़ें इविल्स हैं, वहाँ की बुराइयाँ जो हैं, उसके बारे में इसमें बताया गया है। In the text of the poem, कविता की टेक्स्ट की बात कर लें तो the poet tries to draw our attention, कवि हमारा ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं towards the poverty of our country, हमारे देश की गरीबी के ऊपर, है ना। देश में स्वाभाविक है हमारा देश जो है दुनिया के गरीब देशों में गिना जाता है, तो यहाँ पर गरीबी और गरीबों की संख्या जो इतनी ज़्यादा है, पॉवर्टी के लिए जो है हमारा कंट्री हमेशा नोटेबल रहा है, हमेशा इस ये बात बहुत चर्चा का विषय रहा है। तो इसमें India के पॉवर्टी को जो है, यहाँ के पुअर लोगों को, जो निचले तबके के लोग होते हैं, उनके बारे में हमें इंट्रोड्यूस कराया, उनसे हमें बता, रूबरू करवाया है, उनके लाइफ के बारे में हमें बताने का काम किया है। The people like beggars, अब यहाँ पर कुछ हम क्लासेस के नाम लेंगे, जैसे कि भिखारियों का जीवन कैसा होता है, हॉकर्स, हॉकर्स समझते हैं, हॉकर्स वैसे तो जो अखबार देने वाले होते हैं उनको हॉकर्स कहा जाता है, घर घर जो अखबार पहुंचाता है आपको। पेवमेंट स्लीपर्स, जो फुटपाथ पर सोते हैं वे लोग, and the people of slums, और जो गंदी बस्तियों में जो लोग रहते हैं। स्लम्स मतलब होती गंदी बस्तियाँ, और गंदी बस्ती का मतलब समझिए जो वैसा गांव आप लोग सुने होंगे कि सीमापुरी एक दिल्ली के पास एक गांव है, वहाँ पर जो है वो पूरा एकदम कचड़े पर ही बसा हुआ गांव है। तो ऐसे सब गांव जो स्लम्स होते हैं, गंदी बस्तियाँ जो होती हैं, वहाँ के जो लोग होते हैं उनका जीवन कितना मुश्किलों से भरा हुआ होता है। तो इसमें उन्होंने हमको वो चीज़ हम लोगों को इंट्रोड्यूस कराना चाह रहे हैं, वो हमें बताना चाह रहे हैं। यहाँ पर लिखा गया आगे कि never lead a happy life, यानी इनका जीवन कभी भी सुखद नहीं होता है, वो जीवन में कभी खुशियाँ नहीं देख पाते हैं। They keep struggling throughout their entire life, वो अपने पूरे जीवन स्ट्रगल करते रहते हैं। It also touches several social issues such as, ये कुछ सामाजिक मुद्दे को भी छूता है, यानी इस कविता में कुछ सामाजिक मुद्दे की भी बात की गई है, जैसे कि डोमेस्टिक वायोलेशन, घरेलू हिंसा। अब घरेलू हिंसा समझ लीजिए, जैसे कि घर में वाइफ्स पर, पत्नियों पर जो अत्याचार होता है, घर की महिलाओं पर। क्रिमिनल एक्टिविटीज़, जो आपराधिक गतिविधियां होती हैं, जैसे कि मॉलेस्टेशन वगैरह हो गई, या फिर सेक्सुअल क्राइम्स जो रेप्स वगैरह होते हैं, या फिर ऐसी कोई भी घटनाएं जो कि जिसमें वीमेंस पर खास करके ज़्यादा जो है वीमेन पर क्राइम होता है, उनके साथ अन्याय होता है, इनजस्टिस होता है। And brutality of man to animals, और सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि इन्होंने हमारा ध्यान जानवरों की तरफ भी आकर्षित किया है, यानी शहर के लोग कितने क्रूर होते हैं जानवरों के प्रति। अब गांव की बात कर लें, वैसे तो ये सब जगह देखा जाता है, लेकिन हम लोग ज़्यादा फैमिलियर होते हैं जानवरों के प्रति, पेट्स के प्रति। जो गांव में जो जानवर होते हैं, जो भी हो, पेट्स हो या फिर कोई भी जनरली कोई जानवर हो, हम उनसे ज़्यादा करीब होते हैं हम उनके। और ये शहर के लोगों में ये नहीं देखा जा सकता है, क्योंकि और इनडायरेक्टली में भी देखें तो शहर के लोग हम आ, जो एनिमल्स होते हैं उनको नुकसान पहुंचाते हैं बहुत तरीके से। आप हम थोड़ा थोड़ा उदाहरण देना चाहेंगे, जैसे मान लीजिए पॉल्यूशन के लिए कौन जिम्मेदार है, शहर के लोग हैं, शहर ही जिम्मेदार है। तो इनडायरेक्ट वे में जो है वो एनिमल्स को, बर्ड्स को हार्म कर रहे हैं, नुकसान पहुंचा रहे हैं। और भी कुछ एग्जांपल्स ले सकते हैं, जैसे कि गाय भैंस, कैटल्स, कैटल जो होती है जो सड़कों पर चलती है, प्लास्टिक्स वगैरह खा लेती है, आप लोग देखते होंगे, इस वजह से कितनी गायें मर जाती हैं बेचारी। तो इसके लिए भी वही कहीं ना कहीं वही जिम्मेदार है, पॉल्यूशन फैला उनके कारण, तो उनके कारण हार्म हुआ, नुकसान पहुंचा। तो एनिमल्स एज वेल एज वो नेचर को भी काफ़ी ज़्यादा हार्म करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कितना क्लियर है कि शहर के लोग कितना बुरा करते हैं एनवायरनमेंट के लिए हो या फिर एनिमल्स के लिए हो या फिर मेन के लिए हो, इंसानों के लिए हो।
The environmental condition which is full of pollution is also described. यानी जो पर्यावरण की जो स्थिति होती है, जो माहौल होता है वहाँ का, जो कि प्रदूषण से भरा हुआ होता है, तो उसको भी इसमें वर्णन किया गया है उसका भी। The poet seems to be criticising, ऐसा लगता है मानो कि इस कब-, पूरी कविता में वो क्रिटिसाइज कर रहे हैं। अब क्रिटिसाइज का मतलब तो आप समझते होंगे, क्रिटिसाइज का मतलब आलोचना करना, यानी आपने अक्सर कविताओं में पढ़ा होगा कि गांव की सुंदरता का वर्णन किया जाता है या फिर नेचुरल जो भी, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल ही अपोजिट है। इसलिए भी ये रिमार्केबल है ये पोएम कि इसमें इन्होंने रियलिटी को दिखाया, ये नहीं कि मतलब, अ, इसकी कमियों को क-, ढकने का प्रयास किया, कमियों को ना गिराने का प्रयास किया। इन्होंने एक रियलिस्टिक वे में इस पोएम को लिखा और जो भी अच्छाई बुराई इविल्स गुडनेस जो भी हो सबको हमारे सामने रखा। The condition of India, the plight of man and miseries and are the special concerns of the poet. यहाँ पर देखिए क्या क्या चीज़ें हैं। The plight of man, इंसानों की दुर्दशा, एंड मिजरीज, यहाँ की दयनीय स्थितियाँ जो हैं, आर द स्पेशल कंसर्न्स, इसमें ये सब खास टॉपिक्स रहे हैं ऑफ the poet, कवि के। फर्दर आगे बढ़ें तो in the poem the poet finds the city life uncomfortable as well, यानी शहरी जीवन को उनको, उम, गैर आरामदायक लगता है, मतलब बिल्कुल ही परेशान कर देने वाला सा वहाँ का जीवन होता है कवि के अनुसार। और आप भी ये बात आप फील किए होंगे, समझ सकते हैं कितनी ज़्यादा नॉइजेज होती हैं, शोर, सबसे ज़्यादा शोर शराबा, स्मेल हो गई, पॉल्यूशन हो गया, और मतलब कहीं ना कहीं पीसफुल वो है ही नहीं किसी भी एंगल से। हाँ, भले ही वहाँ पर फैसिलिटीज़ होती हैं, लग्जरियस लाइफ आप जीते हैं, but there is no peace I think in the city life. He says that people of cities always seek their pleasure, यानी शहर के लोग जो होते हैं हमेशा अपनी खुशियाँ ढूंढते रहते हैं, नो मैटर दूसरों को क्या होता है, नुकसान पहुंचता है कि क्या होता है। शहर के लोग सेल्फलेस नहीं होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा सेल्फिश भी होते हैं, ऐसा मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से माना जाए तो। वे लोग और उतना ज़्यादा उन लोगों का कोई, आप लोग हम लोग के गाँव में देखिएगा, गाँव और मोहल्ले में कुछ भी होता है तो हम तुरंत गैदर हो जाते हैं, सारे एकत्रित हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं, हम कोऑपरेटिव होते हैं गाँव, गाँव के लोग शहरों की अपेक्षा। वहाँ पर कहता है ना, हम हमेशा बोलते हैं कि गाँव के अ, लोग इतने ज़्यादा कोऑपरेटिव कि थोड़ा सा भी कुछ होता है तो हमें कुछ ना कुछ सुझाव देने आते हैं, या फिर जैसे भी हो, फिजिकली हो या अपने थॉट्स से हो, हमें जरूर ज़रूर जो है हमें सिंपैथी जो हो, मतलब इसमें कमी नहीं होती है। लेकिन शहरों में देख लीजिए, बगल वाले घर में आग भी लग जाती है तो बताना भी ज़रूरी नहीं समझता आपको, मदद तो दूर। तो ये स्थितियाँ होती है, आपने खुद ये फील करी होंगी।
There is found vulgarity, vulgarity यानी अश्लीलता भी काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है। अब शहर, आप सिटी लाइफ को देख लीजिए, वहाँ पर पार्टीज़ जो क्लब्स वगैरह होते हैं, बार्स वगैरह होते हैं, वो वहाँ का मेन पार्ट है कि नहीं। खुशियाँ ढूँढने के लिए लोग वहाँ जाते हैं, क्लब्स में जाते हैं, बार्स में जाते हैं, या कोई पार्टीज़ वगैरह जो किटी पार्टीज़ क्या क्या होती हैं, तो आप तो वहाँ क्या सीन क्या होता है वहाँ का, सबसे जो मेन फैक्टर होता है वो वल्गरिटी ही होता है, अश्लीलता ही होता है। स्लीवलेस, बैक बैकलेस, टॉपलेस, कैसे कैसे कपड़े पहने जाते हैं, खास करके वीमेन को वहाँ पर जो है कह सकते हैं डिमोरलाइज किया जाता है। और वीमेन पता नहीं वो मजबूर होती हैं, शौक से करती हैं, बट ये तो होता है, ज़रूर होता है। वहाँ पर कह सकते हैं कि वल्गरिटी बहुत ज़्यादा होती है। सेमलेसनेस, आप इसको बेलज्जापन, बेशर्मी भी कह सकते हैं। सेमलेस वीमेन एंड मेन, और ये सेमलेस सिर्फ हम महिलाओं को नहीं कह सकते, क्योंकि क्योंकि मेन को इसी में प्लेजर नज़र आता है, खुशियाँ नज़र आती हैं, तो यहाँ पर दोनों हुए, shameless man and women. And the worst behaviour, और उनका व्यवहार ठीक है, जैसे भी कपड़े परिधों कैसे परिधान पहने मतलब नहीं है, क्लॉथ्स मैटर नहीं करते, लेकिन वहाँ के लोगों की नज़रें स्वाभाविक है, तो वो भी बहुत ही गलत होता है। तो ये हर तरह से बिहेवियर हो या फिर जो हमारे इंसाइट्स हों, वो सब कुछ गलत होता है। He calls the people of cities sick both physically and mentally. अब देखो, अब वहाँ के लोगों को वो कहते हैं कि वो बीमार हैं, चाहे वो मानसिक रूप से हो या शारीरिक रूप से। अब शारीरिक रूप से तो सभी जान रहे बीमार होते हैं, मानसिकता भी वहाँ की बहुत ही लो ग्रेड की होती है, बहुत ही घटिया स्तर की होती है। He hates the unpleasant and disgusting aspect of city life, यानी शहरी जीवन का जो बहुत ही बेकार सा, दुखद कह सकते हैं, एनॉय कर देने वाला जो वहाँ का एस्पेक्ट, पहलू जो होता है, उनको काफ़ी ज़्यादा उनसे परेशानी है। Perhaps people find cities attractive but the people who live there are mentally sick. मतलब लोगों को ऐसा, हम लोगों को अक्सर लगता है अगर इस शहर का जीवन बहुत ही बहुत ही कंफर्टेबल है, लग्जरियस होता है वहाँ का लाइफ, जो चाहो सब हाजिर हो जाता है, मतलब फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा होती है, हम उसके पीछे भागते हैं कभी-कभी। और ये यही कारण होता है कि आज गाँवों का, का भी जो है शहरीकरण हो रहा है, अर्बनाइजेशन काफ़ी फास्टली ये टेक प्लेस कर रहा है, हो रहा है। तो ये एक तरीके से, और या फिर कह सकते हैं पलायन, शहरों की तरफ भागना, लोग गाँव छोड़कर शहर जा रहे हैं, तो गाँव में लोग रहना पसंद नहीं कर रहे हैं जस्ट because कि यहाँ पर उतनी फैसिलिटीज़ नहीं होती। लेकिन ये पीसफुलनेस ये कहाँ होता है और कहीं नहीं। In fact there are two aspects of human life always, यानी इंसान के जीवन के हमेशा दो पहलू होते हैं, दो पक्ष होते हैं। एवरीवन टॉक्स बिग, मतलब यहाँ पर क्या दो पहलू, क्या दो पहलू, पहलू वो कि कुछ ऐसे लोग होते हैं वो हमेशा आपको प्रीच करते हुए नजर आएंगे, उपदेश देते हुए, बहुत बढ़िया बढ़िया उपदेश देंगे, लेकिन खुद का पता नहीं खुद क्या करेंगे। और when there comes a chance to prove, everyone steps back. और जब करने की बारी आती है साबित करने की, नहीं चलो ठीक है बहुत अच्छे हो आप, लोगों को अच्छी अच्छी बातें बताते हो, तो फिर आप अपने बारे में अपना जब आता है कि नहीं हम आप साबित करके कुछ दिखाओ, तो उस समय हम स्टेप बैक कर लेते हैं, हम पीछे हट जाते हैं। अब समरी तो ये हो गया आपका, या फिर एनालाइज कह सकते हैं इसको, एनालिसिस। I hope मैंने अपने, अ, जो मेरा एफर्ट हुआ मैंने बेस्ट दिया आपको। और यहाँ पर हम थीम्स की भी बात कर लेते हैं, हम डिटेल्स में तो नहीं जाएंगे बट हम आपको समझा तो ज़रूर सकते हैं यहाँ पर कौन-कौन सा थीम्स हमने लिखा हुआ भी है। The themes of the poem can be, uh, reality of city life, city life की वास्तविकता, मतलब दूर से जैसा दिखता है नहीं, all that glitters are not gold. चलिए तो ये यहाँ पर हो गया। और अगलीनेस ऑफ ह्यूमन, ह्यूमन के भी अंदर जो बुराई होती है, एविलनेस और एंड अगलीनेस ऑफ जो ह्यूमंस होता है, इंसानों की के अंदर जो कह सकते हैं बुराई जो होती है। And the real India, the real India, और ये अभी तक ये ख़त्म नहीं हुआ। आपको क्या लगता है कि अब नहीं India बहुत अच्छा हो गया, वेल डेवलप्ड हो गया, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा शहर हो गए, तो शहर हुए तो कवि के अनुसार तो शहर और भी ख़राब हो गया ना, तो India और भी ज़्यादा करप्ट हो गया। तो हर तरह से जो है इसमें India को कह सकते हैं कि India के बैड एस्पेक्ट्स को या India के, आ, जो कह सकते हैं ब्लैक साइड को एक्सपोज किया गया है कवि के द्वारा। और एक्चुअली में उनका पर्पस बुराई करना नहीं है, बल्कि हम तक ये संदेश पहुंचाना कि हमारे सा-, समाज में, हमारे देश में ये भी एग्जिस्ट करता है, हमें कैसे इसको रिमूव करना है। I hope you can get it. Thank you for watching the complete video. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए पोएम, एक नए प्ले, एक नए कंटेंट के साथ। तब तक अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।